अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Ishq Murshid. Shibra को दाऊद साहिब से अच्छे तहाइफ तो मिल गए और फिर बहुत अच्छा चेक भी मिल गया जिसमें बहुत अच्छी रकम भी थी, लेकिन शिब्रा को ये सब कुछ नहीं चाहिए। उसे तो वो बच्चा ही नहीं भूलता जो दाऊद साहिब के काफिले की नज़र हो गया, दाऊद साहिब की वजह से जिसकी डेथ हो गई। इसीलिए तो वो सबके सामने वो चेक फाड़ देती है जो दाऊद साहिब ने उसे दिया। और दूसरी तरफ वो अपनी ही बातों से बहुत ज़्यादा इंसल्ट भी करती है दाऊद साहिब की कि तुम लोगों को ज़रा भी परवाह नहीं, हम जैसे गरीब लोगों को कैसे कुचल कर चले जाते हो, आप लोगों को भला क्या एहसास। दाऊद साहिब ने शिब्रा के अल्फाज को बहुत महसूस किया, इसीलिए तो जब कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई तो फ़ौरन से पहले अपने मुलाजमीन को हुक्म दे दिया, उस लड़की का पता करो वो कौन है, मुझे जल्द अज जल्द उसके बारे में सारी मालूमात चाहिए। तभी मुलाजमीन जल्द अज जल्द सब कुछ पता करके बता देते हैं और कहने लगे वो तो सुलेमान साहिब की बेटी है, शिब्रा नाम है उसका। अब यहाँ पर दाऊद साहिब पूछने लगे कौन सुलेमान? तो एक मुलाजिम कहने लगा सुलेमान साहिब जो कि पहले हमारी जमात का हिस्सा हुआ करते थे, उसके लिए काम किया करते थे। अब दाऊद साहिब ने फ़ौरन ही शिब्रा के लिए अरेस्ट वारंट जारी किए और पुलिस शिब्रा के घर में भेज दी। यहाँ पर ख़वातीन के साथ साथ मेल कांस्टेबल भी मौजूद थे। घर में पुलिस गई तो उस वक्त शामिर और सुलेमान साहिब मौजूद नहीं थे, वो तो हैदराबाद गए थे। तभी तो माँ घबरा गई। शिब्रा पूछने लगी आप लोग भला इधर क्यों आए हैं? तो उन्होंने अरेस्ट वारंट दिखा दिया, आपके खिलाफ अरेस्ट वारंट है। मेल कांस्टेबल ने जब शिब्रा का हाथ पकड़कर उसे खींचना चाहा तो शिब्रा को बहुत गुस्सा आया कि जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर दे मारती है कि मैं तुम्हारे साथ क्यों जाऊं, कोई खवातीन मुझसे बात करे तो मैं उससे बात करूंगी, तुमसे बात नहीं करूंगी, अब मुझे टच करने की ज़रूरत भी नहीं। तो यहाँ पर उस पुलिस इंस्पेक्टर को गुस्सा आ गया और कहने लगा देखना तुम एक दफ़ा जाओ तो सही जेल में, अब तुम्हारे खिलाफ डेथ वारंट जारी करूंगा कि जैसे तुमने किसी का खून किया है और इस केस में फंसाऊंगा, अब तो तुम्हें कभी भी रिहाई नहीं मिलेगी, इस थप्पड़ का जवाब तो तुम्हें देना होगा। माँ बहुत परेशान हो जाती है, लेकिन शिब्रा हिम्मत नहीं हारती। वो ख़वातीन के साथ आखिरकार पुलिस स्टेशन चली जाती है। सभी उसके मोहल्ले से खींचते हुए उसे ले जाते हैं और जाकर लॉकअप में बंद कर देते हैं। जब इस बात का पता सुलेमान साहिब को और शामिर को लगा तो सुलेमान साहिब तो सर पकड़कर बैठ गए कि ये क्या हो गया हमारे साथ। लेकिन शामिर सर पकड़कर बैठने वालों में से नहीं, उसे तो बहुत गुस्सा आया। जब माँ ने उस पुलिस कांस्टेबल के बारे में बताया तब तो और भी गुस्सा आ गया। वो सीधा शिब्रा के पास जाता है, उससे मिलता है। शिब्रा की यह हालत देखकर तो उसे अपने बाप पर बहुत गुस्सा आया कि आखिरकार उन्होंने अरेस्ट वारंट क्यों जारी करवाए। ऐसे में उस पुलिस कांस्टेबल की भी अब खैर नहीं, वो यहाँ से न सिर्फ सस्पेंड होगा बल्कि बुरी तरह से अपनी जॉब से ही निकाल दिया जाएगा, क्योंकि शामिर को शिब्रा के अलावा कोई भी अजीज़ नहीं। पुप्पो को जब पता चला कि शिब्रा जेल की सलाखों के पीछे है तो वो अपने भाई के घर में आकर उनके जख्मों पर मरहम रखने की बजाय नमक छिड़कने लगी, जैसे कि पुप्पो की तो आदत ही यही थी इसलिए अब किसी को ज़्यादा फील होता ही नहीं। लेकिन शामिर हर किसी के सवाल का जवाब देगा, शिबरा को रिहा भी करवाएगा, अब अपने बाप के और ज़्यादा खिलाफ हो जाएगा। और शिबरा को रिहा करवाने के बाद शामिर के कदम शिबरा के घर में और भी मजबूत हो जाएंगे, उसके माँ बाप उसे और भी इज्जत देंगे, शिबरा भी।